हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का नीय ओवल्टेक के ओफिशल यूट्यूब चलन में दोस्तो अगर आप बारवी के लास पास है तो आप सभी के लिए बड़ी ही कुशका अबरी है यूँकि एरपोर्ट की तरफ से सीधी और बंपर भरती का ओफिशल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है जिहां दोस्तो अगर आपका सपना है देश विदेश घुमने का एरलाइनस में जॉब करने का तो दोस्तो आप सभी के लिए गॉल्डन अपोर्चनिटी है यूँकि एरपोर्ट की तरफ से सीधी और बंपर भरती आ चुकी है केवल ये जो वेकेंसी निकाली जारी है केवल बारुई पास के इंडिएर्स के लिए भरती है अगर आप बारुई पास है तो ही आप इस वीडियो को लाट तक दिएगा जीहां दोस्तों प्रूफ के साथ आपको नोटिफिकेशन के बेसेज पे आपको भरती की पूरी जानकारी मिलने वाली है लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से शिकायत भी रहती है ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको रोजाना मिल सके प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा चलिए आगे बढ़ते हैं आपको बताते हैं इस भरती की पूरी जानकारी के बारे में दोस्तों एरपोर्ट में जो वेकेंसी निकाय ली जारी है केवल बार्यू पास केंडियेट्स के लिए भरती है बंपर भरती है दोस्तों सैलरी यहाँ पर 25,000 रुपे लगबग आपको परमन सैलरी मिल रही है मेल और फीमेल दोनों ही के इंडियेट्स अप्लाई कर सकते हैं और लोवर इंडिया की जोब है भरत में किसी भी राज्य में आप रेते हो चाहे राजस्तान, गुजरात, यूपी, पंजाब, हरियाना तो आप अप्लाई कर सकते हो लास्ट जेट जो है 30 सब्तमबर 2020 है आविदन करने की ओनलाई आविदन मांगे जा रहे है तो चली आपको दिखाते हैं ओफिशन नोटिफिकेशन का प्रूव दोस्तों जैसा कि आप दिखते हैं ये रहा ओफिशन नोटिफिकेशन कस्टमर सर्विसेज एजेंट की पोस्ट है बारी पास्क इंडियर्स अप्लाई कर सकते हैं या फिर अगर आप ग्रेजूट पास्ट भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं यहां पर एज लिमिट भी है 18 से 30 साल है और 590 टोडल वेकिंसी जारी की गई है 15,000 से लेकि 25,000 रुपे तक आपको पर मन सेलरी मिल रही है 30 सब्तमबर 2020 इसकी लाज रेट है आगे बढ़ते हैं आपको हमारी ओफिशल वाप्साइट पर लेके चलते हैं कौन से डिपार्टमेंट से ये वेकिंसी निकाली जारी है तो दोस्तों आपको बता दें IZI Aviation Services Private Limited की तरफ से ये वेकिंसी निकाली जारी है देहली से यहां पोस्ट की बात करते हैं तो पोस्ट का नाम है Customer Services Agent की पोस्ट है और Total Vacancy 590 है आवेदन के वन Online ही मांगे जा रहे है All Over India की Job Location है और All India के Male और Female Candidates अपलाई कर सकते हैं Selection Process में दोस्तों यहां पर आपकी Written Exam होगी उसके बाद आपकी Interview भी होगी और यहां पर सेलरी में आपको बताया 15,000 से लेकि 25,000 रुपे तक आपको पर मन सेलरी मिलेगी इस लिमिट यहां पर 18-25 साल है अधिक जानकरी के लिए आप Notification को भी Checkout कर सकते हैं और अब बात करते हैं Application Fees की तो दोस्तों यहां पर सभी Candidates के लिए 350 रुपे Application Fees है चाहे वो Journal का हो, OBC का हो या फिर SCST का हो आपको 350 रुपे का payment करना होगा online या किसी भी माध्यम से और यहां पर Education Qualification के वल बारी पास है अगर आप 10 प्लस 2 है तो आप Apply कर सकते हैं Apply कैसे करना है? Full Information यहां पर है यहां पर आप देशते हैं 29 जनवरी से आविदन चल रहे है यहां दोस्तों इसकी last date जो एक्स्टेंड हो चुकी है बढ़ा दी गई है 30 September 2020 है तो यहां पर आप देशते हैं last date जो बढ़ा दी गई है उसका notification भी यहां पर दिया गया है जो कि आप देशते हैं यहां पर साफ साफ है कि last date of online restriction तो 30 September तक आप online आविदन कर सकते हैं यह रहा IZI Aviation Daily.com का official website का link यहां पर आप किलिक करके online आविदन कर दीजेगा और यहां पर आपकी जो exam के admit car है वो October में जारी किया जाएंगे और यहां पर आपकी जो exam होगी October और November के बीच में tentative है और आपका जो result है exam होने के पंदा दिन के बाद में आपका जो result है वो जारी कर दिया जाएगा पोस्ट मैंने आपको बताई दिये, qualification बता दी है, salary बता दी है, age limit बता दी है, total vacancy बता दी गई है तो यहां पर आप दिसेते हैं आपका syllabus भी दे रखा है, exam किस प्रकार होगा, और exam का जो center है कहां पर है देली, जेपुर, गुवाहर्टी, भोपाल, मतलब all over इंडिया का job location है, यहां पर आप दिसते हैं, हैदराबाद, भुवनेश्वर, एमदाबाद, पत्ना, नेरादून, कॉलकता, कोची, बैंगलोर, चेनली, सब जगे यहां पर आपका exam का center है वो दे रखा है और दोस्तों, यहां पर आपका जो written exam होगा, उसकी details भी यहां पर दे रखी है, जैसा कि आपका यहां पर syllabus है, जैसा कि syllabus में यहां पर बताया गया है, general awareness के आपके सवाल आएंगे, और aviation knowledge में आपके 25 marks के सवाल आएंगे, और वहीं English knowledge में आपके 25 marks के सवाल आएंगे, और वह यहां पर आप देखते हैं, बारवी standard के according ही, आपको यहां पर सवाल पूछे जाएंगे, और आपका जो exam होगा, वह Hindi और English दोनों ही language में आपसे सवाल पूछे जाएंगे, ठीके, और यहां पर आप देखते हैं, यहां पर no negative marking, आपकी negative marking नहीं रहेगी, यानि कि आपके करना है, कहां पर आपको document upload करने है, कैसे आपको information फिल करनी है, वो सारी जानकरी यहां पर दी गई है, आपका email ID और phone number जो है, आपको वही डालने है, जो आप डेली basis पे operate करते हैं, selection process के बारे में यहां पर साफसा बताया गया कि आपका सबसे पहले return exam होगा, उसके बाद आपका, ठीक है, जनरल कंडिशन में आप चेकाउट कर सकते हैं, कि यहां पर आपको क्या-क्या benefit दिया जाएगा, किस प्रकार आपकी job की profile रहेगी, सारी जानकरी यहां पर दी गई है, तो अधिक जानकरी के लिए आप इस notification को ध्यान से पढ़ लिजएगा, अगर आपको इ विडियो को लाइक, शेल और चैनल को सब्सक्राइब जरू किजएगा, तन्यवाद